हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल NirogToday में। आपने बहुत सारे औषधि पौधे के बारे में सुना होगा और देखा होगा, उन्हीं में से यह है नागरमोथा या मोथा, जो एक प्रकार का खरपतवार है जो खेतों में आसानी से देखा जा सकता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह एक बहुत ही गुणकारी औषधि पौधा है। इसे घास के रूप में जाना जाता है। यह आपको आसानी से खेतों में मिल जाएगा। इसकी जड़ के बहुत सारे फायदे हैं जो कि इस वीडियो में हम जानेंगे। यह स्वाद में तीखा, कड़वा या इसकी जो तासीर होती है ठंड होती है। इसकी पत्तियां कोमल, इसका तना जो होता है मुलायम हो जाए, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर पेट रोग की समस्या से परेशान है तो पेट रोग में नागरमोथा की जड़ का काढ़ा बनाकर 10 से 30 मिली अगर लेते हैं तो इसमें पाचन में सुधार करके पेट रोग को ठीक करने में यह बहुत ही उपयोगी है यह औषधि पौधा। अगर पेट में कीड़े हो गए हैं तो इसकी जड़ का चूर्ण बनाकर 5 से 8 ग्राम का सेवन करने से पेट के कीड़े खत्म हो जाते हैं। इसके अलावा दस्त में भी इसका बहुत ही गुणकारी प्रयोग है। इसकी जड़ का जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका अगर काढ़ा बनाकर सुबह दोपहर शाम को 8 से 10 मिली मात्रा में अगर सेवन करते हैं तो जो दस्त है उसमें भी आपको फ़ायदा होगा। इसके साथ ही गठिया में भी इसका बहुत ही कमाल का औषधि प्रयोग है नागरमोथा का। और हल्दी, आंवला तथा नागरमोथा का बराबर मात्रा में लेकर काढ़ा बनाकर अगर इसको ठंडा करके 15 से 20 मिली मात्रा में अगर इसमें थोड़ा सा मधु एक चम्मच मिलाकर अगर सेवन करते हैं तो गठिया रोग में भी फायदा होगा। जिस माँ ने बच्चों को जन्म दिया उसके स्तन में दूध की मात्रा कम हो गई, उसके लिए नागरमोथा को पीसकर स्तनपान कराने वाली महिलाओं के स्तनों पर लेप करने से जो दूध की मात्रा है उसको भी बढ़ाने में बहुत ही गुणकारी इसका यह प्रयोग है। अगर लेप करते हैं तो उसमें स्तनों में दूध की मात्रा को बढ़ा देता है। इसके अलावा महिलाओं मासिक धर्म विकास संबंधी जितनी भी समस्याएं हैं उन सब में नागरमोथा की जड़ का पेस्ट एवं उसका काढ़ा बनाकर अगर वो नियमित पीती हैं तो इस मासिक धर्म विकारों में फायदा होगा। कमजोरी, मानसिक रोग, जितनी भी समस्याएं हैं, अब वीकनेस है शरीर में, तो इस नागरमोथा की जड़ का पेस्ट एवं काढ़ा बनाकर अगर सेवन करते हैं, इसमें खून की जो कमी है, कमजोरी है, सूजन है आदि जितनी भी समस्याएं हैं उन सब में भी इसका बहुत ही गुणकारी औषधीय प्रयोग है। इस कमजोरी की समस्याओं में भी नागरमोथा का बहुत ही कमाल का औषधि प्रयोग है। तो यह बहुत ही गुणकारी, यह आपको पौधा हर मौसम मिल जाएगा, ये कभी सूखता नहीं है। और ये इसको अगर आप उखाड़ भी देते हैं तुरंत वृद्धि करता है। तो ये खरपतवार है, लेकिन इसके बहुत सारे औषधि प्रयोग कीजिए, इसके लाभ उठाइए। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं एक और उपयोगी औषधि प्लान करूँगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।